हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू अरुनास कीचा आज हम बनाएंगे ग्रीन मसाला खीच्यू यह गुजरा की ट्रेडिशनल रेसिपी है बहुती टेस्टी और यमी यह खीच्यू बनता है तो चलिए ग्रीन मसाला खीच्यू के इंग्रिडियंस देख लेंगे हो एक कप राइस फ् टू ग्रीन चीली और थोड़ा सद्वनियों को मैंने ग्राइंड कर लिया हल्का सही ग्राइंड किया है एक दम फाइन पेस नहीं बनाना है हाफ टीस्पून जीरा हाफ टीस्पून सफित्ति वेन फोट टीस्पून पापड खा लिया है अगर आपके पास पापड खा रहे पी नहींत हो ले सकते ने तो baking soda भी ले सकते और salt चलिए बना लेते हैं मसाला किच्यू को एक पेनन बाली है मैंनेमेजमेंट किया ता वह यहीम से मेजर्मेंट किया था एक कप राइस फिलार लिया तो उसमें तीन कप पानी लेंगे हूँ जबी भी मैं कप बोलती हूँ तभी मेजर्मेंट का कपी हमें यूज करना है फ्लेम वान करेंगे और पानी को बोईल आये तब तक वेख करेंगे पानी अच्छे से बोईल हो गया है पापडखर डालेंगे सॉल डालेंगे जीरा एड़ करेंगे और तीले एड़ करेंगे ओईल डालेंगे लिक्स कर लेंगे अच्छे से इसको कवर करके रख देंगे और दो मिनित तक बोईल होने देंगे पानी अच्छे से बोईल हो गया है पानी अच्छे से बोईल हो गया तो अच्छे से आएगा ग्रीन चील और अरा दनिय का पेश दालेंगे 2 टेबल स्पून जितना डालेंगे लास्ट में डालेंगे इससे पादर अच्छा रहेगा ग्स कर लेंगे अच्छे से अच्छे से बोईल होने देंगे यह पानी दलने के बाद आटा एड करेंगे मिक्स करते जाएंगे सब आटा एक साथ नहीं दालना है यह तो गट्थे पड़ जाएंगे हिला लेंगे कंटिन्यूस बहुत ही अच्छा अरोम आ रहा है अब इसको कवर करके टू से त्री मिनिट तक कुक कर लेंगे तीन मिनिट हो गए चेक कर लेंगे किचु को देख सकते हैं अच्छे से कूक हो गया है पेन भी छोड़ रहा है हमेरा किचु प्रेम ओफ कर देंगे और इसको नीचे लेंगे साव कर लेंगे हमारे खिचु को बावल में साव कर लेंगे हमारे किचु को सव कर लिए उपर से थोड़ा हाचार मसाला दालेंगे ओईल दालेंगे तो रेडी है हमारा ग्रीन मसाला किचु तो फ्रेंग्स एकडम फ्लेवर्फूल और टेस्टी ऐसा हमारे ग्रीन मसाला किचु प्रिपेर हो गया इसको हम यूनिंग स्नेक्स में इंजॉय कर सकते हैं इसमें हरे दनिये का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है तो फ्रेंड्स यह ग्रीन मसाला किचु आप जरूर ट्राइक करना अगर आपको मेरा वीडियो पसंद नहीं हो तो लाइक शरूर शब्सक्राइक करना